मेसी होम जहाँ पे कोई भी चीज़ जगह पे नहीं रखी गई हो, सारी चीज़ें आउट ऑफ ऑर्डर हो, ऐसे घर ना देखने में काफ़ी टेरिबल लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा अनोइंग हो जाते हैं। और धीरे धीरे ना अनटाइडी घर को देख देख के हम थोड़े से फ्रस्ट्रेटेड एंड बहुत ज़्यादा गुस्सा भी रहने लगते हैं, थोड़े चिड़चिड़े भी हो जाते हैं। इससे हमारे नेचर पे भी असर पड़ता है। और ऊपर से अचानक अगर कोई गेस्ट आ गए तो और भी ज़्यादा परेशानी हो जाती है, क्योंकि फिर ना हमें खुद को अच्छा नहीं लगता है अपने गेस्ट को एंटरटेन करना अनटाइडी घर में। तो आप अगर चाहते हैं कि आपका मूड भी अच्छा रहे, फ्रेश रहे और जब भी आपके गेस्ट घर में आए तो आपका घर साफ़ सुथरा टाइडी लगे। कुछ हैबिट्स मैंने अपनी बना रखी है जो कि रोज़ मैं फॉलो करती हूँ और ये मेरे बहुत ज़्यादा काम में आती है। उम्मीद करती हूँ कि आपके भी काम में आएगी। तो ये सारी हैबिट्स मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। हेलो गाइज़, नमस्ते एंड welcome back. घर को टाइडी रखने की जो हैबिट्स है ना वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। अगर आप इसे हमेशा फॉलो करें और इसे अपनी एक आदत सी बना लें कि रोज़ ये रेगुलरली हमको फॉलो करनी है तो आपको काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। सबसे पहले अगर आप अपना बेड बना लेना तो आपका मूड भी काफ़ी फ्रेश रहेगा। तो देखिए ये वाली जो पिलो है ना, मैंने इसका कवर निकाला, ये काफ़ी गंदी हो गई थी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पिलोज़ को कैसे क्लीन करते हैं, जो येलो हो जाती है, बहुत ही गंदी हो जाती है, उनको बहुत ही आसान तरीके से कैसे क्लीन करते हैं, ये मैं आपके साथ ज़रूर से शेयर करूँगी। तो नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो मैं बात कर रही थी बेडरूम को क्लीन करने की। अगर बेडरूम ने आपने मॉर्निंग में ही क्लीन नहीं किया ना तो दिन भर फिर ये क्लीन नहीं होता है, फिर हम दूसरे काम में लग जाते हैं और फिर ये इग्नोर हो जाता है, क्योंकि इसके सामने हमें दूसरे रूम्स क्लीन करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगने लगता है। तो मॉर्निंग में अगर आपने इसे क्लीन नहीं किया तो बाद में ना दिन भर आपको फिर समय नहीं मिलने वाला अपने बेडरूम को टाइडी करने का। फिर आफ्टरनून में बच्चे स्कूल से आ जाते हैं और हम भी नैप लेते हैं, तो उस टाइम पे ना फिर हम ऐसे ही सो जाते हैं गंदे बेड पे। तो इससे मॉर्निंग में सबसे पहले अगर आप जैसे हम उठते हैं तो सबसे पहले ना आप अपने बेड को ठीक कर लीजिए, टाइडी कर लीजिए। तो देखिए आपको दिन भर बहुत ही अच्छा लगेगा और फिर आपके दिमाग में ना ये चीज़ नहीं घूमती रहेगी कि अरे हमें बेडरूम को टाइडी करना है, ये एक काम रह गया है। तो आप इसको सबसे पहले निपटा लीजिए, फिर दिन भर आपको ना बहुत ही अच्छा फील होगा। आते जाते आप अपने क्लीन बेडरूम को देखेंगे ना तो आपका मूड और भी अच्छा होता जाएगा। कभी-कभी हम लोग कुछ और एक्स्ट्रा काम प्लान करके रखते हैं, तो अगर आपने कुछ एक्स्ट्रा आज क्लीनिंग या फिर कुछ दूसरे काम निकाले हैं, ऐसे कुछ करने का आपने प्लान किया है, तो उस दिन पे आप ना अपनी बेडशीट वगैरह चेंज मत कीजिए, सेम बेडशीट ही आप उसको ठीक करके रख सकते हैं। जैसे मैंने अभी मेरी ये वाली बेडशीट गंदी नहीं हुई है तो मैंने इसको ही टाइडी कर लिया है। कुछ मैंने ब्लैंकेट्स और पिलो कवर्स निकाले हैं इसको वॉश करने के लिए। एक और बहुत ही अच्छी सी हैबिट है कि रोज़ कुछ ना कुछ कपड़े आप धोते रहिए। अगर आपने कपड़े डेली नहीं धोए तो ये पाइल अप होते जाएंगे। और दूसरी बात ये इंपॉर्टेंट है कि जब आप दूसरे घर के काम कर रहे हैं ना, उस टाइम पे आप अपनी वॉशिंग मशीन लगा दीजिए। जब तक आपके काम ख़त्म होंगे, आपका नहाना धोना हो जाएगा, तब तक आपकी मशीन भी हो जाएगी, फिर आप इसे ड्राई कर सकते हैं। इससे एक ये जो काम है ना साइड बाय साइड होता रहेगा।
कुछ कुशन कवर्स और कुछ पिलो कवर्स मैंने आज वॉश करने के लिए निकाले हैं, तो मैं दूसरे जो कुशन कवर्स और पिलो कवर्स ढूंढ रही थी, लेकिन ना मेरे पास ना कुशन कवर्स की कमी हो गई, क्योंकि कुछ तो दूसरे रूम्स में लगे हैं और कुछ ख़राब हो गए हैं और काफ़ी सारे पिलो कवर्स मेरे पुराने थे जो फट गए हैं। मैंने आपको उसका एक DIY मैट बनाना भी दिखाया था। तो अब मेरे पास ना कुशन कवर्स की थोड़ी सी कमी हो गई है। जब तक नए कुशन कवर्स मैं अरेंज नहीं कर लेती तब तक कुछ ना कुछ मुझे यहाँ पे जुगाड़ करना पड़ेगा। और मैंने ना कुछ बड़े वाले पिलो कवर्स जो आते हैं वो ले लिए हैं, उसकी हेल्प से मैं अपने जो कुशन्स हैं उनका कवर बना लूँगी। तो जो बड़े पिलो कवर्स रहते हैं उनको भी आप इजीली कुशन्स में चढ़ा सकते हैं। बस आपको ना इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और आप कितने भी बड़े पिलो कवर्स हों आप उनको अपने कुशन के लिए यूज़ कर सकेंगे। अगर आपके पास भी कुशन कवर की कमी हो गई है या फिर पुराने हो गए हैं तो इस तरह से आप कुछ जो पिलो कवर्स आपके पास पड़े हैं उनको ही आप यूटिलाइज़ कर लीजिए कुशन्स में चढ़ाने के लिए। तो बहुत ही आसान है, बस इसको अंदर की तरफ आप फोल्ड कर देंगे तो ना ये एकदम कुशन कवर की जैसा लगने लगेगा। तो बस देखिए बेड हो गया है टाइडी। आज थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया यहाँ पे, अदरवाइज़ फाइव मिनट्स में हो जाता है, क्योंकि मैंने कुछ कवर्स चेंज किए थे और इसके बीच में मैं फिर कपड़े वॉशिंग मशीन में डालने के लिए भी चली गई थी, तो इसलिए थोड़ा सा मुझे आज बेडरूम ठीक करते करते थोड़ा सा टाइम लग गया है। तो आज मैंने एक एक्स्ट्रा काम प्लान करके रखा था। मुझे अपना पूरा वैक्यूम क्लीनर है ना उसका अंदर का कवर चेंज करना है, जो बैग लगाते हैं हम, और इसके जितने भी अटैचमेंट्स है इसे क्लीन करना है और वैक्यूम क्लीनर का जो अंदर का जो पोर्शन रहता है उसे भी मुझे साफ़ करना है। तो इसको मैं लेकर आ गई अपने टेरेस में, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत अच्छे से फिर काफ़ी सारी जगह है और यहाँ पे पानी का भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि थोड़ा प्रेशर में अच्छा मुझे पानी चाहिए था इसको क्लीन करने के लिए। जो बैग है वो मैं निकाल दूँगी, काफ़ी भर गया था और इसको मैं फेंक दूँगी। और जो अंदर का पोर्शन है, जो अटैचमेंट्स है, उसको मुझे पानी से पूरा अच्छे से क्लीन करना है। और ये है इसका फ़िल्टर। फ़िल्टर को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप बस थोड़ा देर पानी से इसको निकाल के रख सकते हैं और पानी से नहीं भी निकाले तो आप किसी सूखे कपड़े से इसे वॉश कर सकते हैं। तो फ़िल्टर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि ख़राब हो गया है तो फ़िल्टर भी आपको Amazon में अलग से मिल जाएंगे। और इसके ना जो बैग्स होते हैं, ये वाले जो बैग्स होते हैं ना वैक्यूम क्लीनर के, ये भी आपको ईजिली Amazon में मिल जाएंगे। तो अगर आप वैक्यूम क्लीनर यूज़ करते हैं तो बैग्स रेगुलरली चेंज कीजिए, कुछ मंथ्स के बाद देख लीजिए अगर ये ख़राब हो गया है, भर गया है बहुत ज़्यादा, तो इसे चेंज कर दीजिए। और इसके जितने भी अटैचमेंट्स हैं ना उसको भी आप साफ़ करके रखिए बीच बीच में, तो ये फिर वैक्यूम क्लीनर ना अंदर से अच्छे से साफ़ रहेगा। और फिर इसको मेंटेन करना ज़रूरी है, कोई भी इस तरह की जो इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें होती हैं इसको मेंटेन करना ज़रूरी होता है, सो that ये लंबे समय तक चल सके।
खाना मेरा मॉर्निंग में ही बन जाता है, तो 10 बजे के पहले खाना वाना सब बन के रेडी हो जाता है। लेकिन अभी मैंने वैक्यूम क्लीनर क्लीन करने के लिए मैं चली गई थी, तो यहाँ की थोड़ी सी साफ़ सफाई रह गई है, तो इसको भी साफ़ करके मैं जो थोड़े बहुत बर्तन हैं उनको मैं रिंस करके अपने टब में रख दूँगी। सिंक के बारे में, बर्तनों के बारे में तो मैं हमेशा आपसे बात करती ही रहती हूँ। सिंक जितना खाली रहेगा, जितने बर्तन उसमें कम रहेंगे ना, उतना ही किचन आपका साफ़ दिखेगा। और रिंस किए हुए बर्तन को बाद में वॉश करना भी बहुत आसान हो जाता है। अगर ये ड्राई हो जाते हैं तो फिर आपका वॉशिंग टाइम भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये हैबिट अगर आप फॉलो करेंगे ना तो ये आपके लिए आसानी भी हो जाएगी बर्तनों को वॉश करना, कम समय में वॉश हो जाएंगे और आपका जो किचन है वो हमेशा ही साफ़ दिखेगा। मैं अपने किचन में यूज़ करती हूँ Oddy Uni Wrap and Oddy Ecobake के ये प्री कट सर्कल्स। ये जो सर्कल्स होते हैं ये आपको 6 इंचेस, 7 इंचेस, 8 इंचेस और 9 इंचेस के डायमीटर में मिलेंगे और ये आपको पूरा एक बॉक्स में एक साथ ही मिलेंगे सारे के सारे सेट। और ये काफ़ी यूज़फुल है स्टीमर के लिए या फिर आप Airfryer में भी यूज़ कर सकते हैं और केक बेकिंग के लिए भी ये परफेक्ट है। Oddy Uni Wrap and Oddy Ecobake आप Amazon और फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं। इनके बाइंग लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। क्रिसमस के टाइम पे मैंने ये कुशन कवर्स लगाए थे, अब इनको चेंज करने का टाइम आ गया है। तो यहाँ के कुशन्स के लिए मैंने आ, कुछ कुशन कवर्स पहले से ही रखे थे। ये थोड़े से न्यू कुशन कवर्स हैं जो मैंने डी मार्ट से ख़रीद के रखे हुए थे, आज इसको मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। बाकी तो सारे जैसे मैंने आपको बताया कि पुराने हो गए हैं, अब मुझे कुछ नए कुशन कवर्स भी लेने पड़ेंगे या फिर कुछ मेरे पास कपड़े रखे हैं तो उससे भी मैं स्टिच कर सकती हूँ। फेस्टिवल्स के लिए कुछ कुशन कवर्स या फिर पिलो कवर्स मैं अलग से रखती हूँ, तो इस टाइम पे ना ये सारी चीज़ें यूज़ करने में काफ़ी अच्छा दिखता है फिर घर, और थीम के हिसाब से भी हम लगा सकते हैं। जैसे दिवाली वगैरह में आप कुछ कलर्ड कुशन कवर्स लगा सकते हैं। क्रिसमस में मैं इस तरह के क्रिसमस थीम के कुशन कवर्स आते हैं वो मैंने कुछ लेके रखे हैं, तो यहाँ पे मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो लिविंग रूम भी मैंने थोड़ा बहुत टाइडी कर लिया है, बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई मैं नहीं करूँगी क्योंकि थोड़े बहुत कुछ और काम भी मैंने आज निकाले थे, तो बस आज लिविंग रूम भी हो गया। और डाइनिंग टेबल को भी थोड़ा सा मुझे टाइडी करना है क्योंकि छोटे मोटे सामान आते जाते वक्त ना हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। यहाँ पे जो रनर लगाया था मैंने उसको मैंने वॉश करने के लिए रखा है, तो बस यहाँ पे टेबल क्लॉथ की तरह यहाँ पे एक दुपट्टा मैं यूज़ करने वाली हूँ और इसको मैं कवर कर दूँगी अपने टेबल को। इससे थोड़ा सा टेबल ना टाइडी भी लगता है। अगर आप कोई अच्छा सा सुंदर सा टेबल क्लॉथ वगैरह यूज़ कर लें या फिर पुराने दुपट्टे यूज़ कर लें तो ये आपका जो रूम का लुक है ना वो काफ़ी चेंज हो जाता है इससे, और टेबल भी बहुत जल्दी फिर गंदा नहीं दिखता है। मेरे डाइनिंग टेबल पे चाहे टेबल क्लॉथ लगा हो या ना लगा हो, जब भी हम यहाँ पे लंच या डिनर करने के लिए बैठते हैं तो मैं न्यूज़पेपर स्प्रेड करती हूँ, जो कि मैंने आपके साथ काफ़ी बार शेयर किया है। उससे टेबल ना बहुत जल्दी गंदा नहीं होता है।
ठंड का मौसम है तो काफ़ी सारे ब्लैंकेट्स और शॉल्स हम लोग लिविंग रूम में भी लेके बैठते हैं, तो इनको भी टाइडी रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम वहाँ पे बैठे हैं और जब यहाँ से उठ के चले जाते हैं तो बस ऐसे ही इसे फेंक के चले जाते हैं, तो उससे भी ना ये भी एक रीज़न है आपका जो लिविंग रूम है वो टाइडी नहीं दिखेगा। तो अगर आपका यहाँ का काम हो गया है लिविंग रूम का तो आप इसे फोल्ड करके फिर आप उठिए, तो आपका जो लिविंग रूम है ना वो टाइडी दिखेगा। और कभी भी जैसे गेस्ट वगैरह आ जाते हैं ना तो ये शॉल या ब्लैंकेट्स सामने सोफ़े पे पड़े रहते हैं ना, ये बहुत ही गंदे लगते हैं और काफ़ी ना अनटाइडी लुक देते हैं आपके घर को। तो जब भी आप उठ जाएँ और आपका काम हो जाए उस रूम से तो इसे फोल्ड करके रखना मत भूलिए। तो ये कुछ मेरी हैबिट्स है जो मैं हमेशा फॉलो करती हूँ। इससे घर ना मोस्टली मेरा ऑर्गेनाइज्ड और क्लीन रहता है। उम्मीद करती हूँ कि अगर आप भी ये वाली हैबिट्स फॉलो करेंगे तो आपका घर भी हमेशा साफ़ रहेगा। Thank you so much for watching.